हेलो फ्राइंज वेल्कम बेक टू रिद्धिस क्रियेटिव किचन तो आज है आपड़े फरार मा खाई शकाई तेवी एकदम टेस्ती खिलेली खिलेली छुटी-छुटी साबुदाणानी खिचडी बनावता सिखीशु। ओछा तेल मा पण केवी रिते तेने एकदम चिकाश वगर नी बनावी शकाई तेनी बद्धिज टीप साथे वीडियो बनावेलो छें। चोकस्ती आ रेसिपी प्रमाणे एक वकत साबुदाणानी खिचडी बनावी जोशो। तमने पण आटलूज परफेक्ट रिजर्ड अवश्य मर्से। तो चलो फटाफट रेसिपी नी शर्वात करी देए। प्रेंट्स चेनल पर फर्स्ट टाइम आव्या होई तो चोकस्ती चेनल ने सब्सक्राइब करी। बाजुमाराहेल बेल आइकोन पन अवश्य प्रेस करशो। तो सवती पेला खिचडी बनावा माटे एक कप जेतला साबुदाणा लिदेला छे। सवती पेला आपणे तेने 2-3 वकत एकदम सरस रिते धोई लेवाना छे। मार्केट मा नानी अने मोटी बने साइजना साबुदाणा मरता होई छे। थोड़ी मोटी साइजना था ए रितना साबुदाणा मे अत्यारे लिदेला छे। तो 2-3 वकत पाणे नितारी आने साबुदाणा नेकदम सरस धोई लिदेला छे आपणे। हवे तेनी अंदर साबुदाणा डुबे आने तेमा समाई एटलुज पाणी तेमा उमेरवानु छे। आपणे आत्यारे एक कप साबुदाणा लिदेला आता तो तेमा एक कप मा आटलु पाणी 2-3 चम चीजेटलू ओछु रहे एटलु पाणी तेमा उमेरेलु छे। हवे तेने ढाकी ने 6-7 कलाक रहवा देवानु छे। तो आपणे जोई लईए। तमे जोई शकोचो साबुदाणा एकदम सरस्रीते फूली गया छे। बद्दूज पाणी एब्जोब थाई गया उचे। खुबज इम्पोर्टन छे। साबुदाणा मा पाणी रई जाशे तो परिना में तमने एकदम चीकास वाडी खीचरी मर शे। तमें जोई शकोचो एकदम खीलेलो दानो थयो छे। तो अवे आ रितनी कोई कड़ाई लाइशु तमें जोई शकोछो में स्टील नी कड़ाई नोज उप्योग करेलो छे छता पन खीतरी यह मानीचे चीपक से नही सवथी पेला वगार करवा माटे बे चमची जेटलू तेल लाइशु तेल थोड़ू गरम थाई एटल आपने तेनी अंदर एक चमची जीरू उमेरी दैसु अ त्यारे में आँ बाफेला बटाका न उप्योग करेलो छे जो तमें काचु बटेकु लेता हो तो सवथी पेला आपने बटाका ने पकावी लेवानु छे अ त्यारे बाफेलूज बटाकुली देलू छे ले जस्ट एक थी बे मिनिट माटे आने आरीते थोड़ू फ्राई करी लाइशु फराडी रेसिपीज मा घणा बदा लोकोनी घरमा घणु बदू खवातु होई छे घणु बदू नथी खवातु होतु तमारा घरमा जो काई वस्तु आमा नखवाती होई तो तमे तेने स्कीप करी शको छो एक मोट्टी चमची जेटलो आपड़े आदू अने मर्चा ने आरीते में थोड़ा कोर्सली ग्राइन करेला छे तेने उमेरी दैशु खीचडी मा तीखास मर्चा थीज आउसे अटले ए प्रमाण आपड़े तेने लिदेला छे एकदम सरस रीते तेने पण आपड़े थोड़ू फ्राइ करी लाइशु मिठा लिम्ड ओर छे या दस्ती बार मिठा लिम्डा ना पांदू मेरी दैशु अवे अतियारे में काचा शिंग्डाणा लिदेला छे सिंग्डाणा ने पन तम्या थोडा shakin गेने पन लईसको छो अतियारे आपणे 4-5 चम्ची जेतलो आपणे शिंग्डाणानो भुकोली देलो छे आने एwnे पन कौर्षली ग्राइन करेलो छे कारण के तेनी जे बाइट आउसे ते मजा आउशे मरीनों भुकोली देलो छे अर्दी चमची जेटलो अवे आपने अर्दी चमची जेटलो शेकेल जीरा नो पाउडर उमेरीसु खुब जी टेस्टी लागे छे अ त्यारे आपने नोर्मल मीठ उप्योग करेलु छे तमे साबुदारा एकदम सरस्रीते फुली गया छे आने पाणी नो भाग बिलकुल अज नथी एकदम अज ड्राई छे तमे जोईशको छो बाउल पन एकदम क्लीन छे आरी ते तेने स्प्रेड करी दैसु अने अत्यार आपने तेने बिलकुल अज हलावानु न थी हवे ढाकी न आपने तेने एकदम धीरा तापे थवा दैसु तो हवे आपने चेक करी लाईसु अने वच्चे एकदम अज हडवा हाथ्या प्रोसेस करवानी छे ने तर साबुदारा नू जे दानों छे ते तुटी जशे अने खीचरी बिलकुल पन नीचे चिपकेली पन नथी तमे आपने खुबज ओछा तेल मां आने बनावी छे चोकस्ती आरी तेक वकद खीचरी बनावी जोशो औने चीकास पन बिलकुल अज नथी देखाती हवे आपने तेनी अंदर अरधा कप जेटली जीनी समारेली कोथमीरू मेरी दैसु औने अरधी चमची जेटली खांडू मेर दैसु जे टोटली ओप्सनल छे पर खीचरी नो स्वाद थोड़ो गड़ चटो होई तो ते खावामा वधार टेस्ती लागे छे बदुबराबर मिक्स करी दैसु तो तमें जोई शको छो एक दानो एक दम छुटो छुटो छे औने बिलकुल चीकास नथी आपनी खीचरी म तो 5-7 मिनीट बाद आपने चेक करी लएशु आपनी साबुदानानी खीचरी एक दम परफेक्ट रेडी थाई गई छे चोकस्ती आ रेसीपी थी एक वखत तमें खीचरी बनावी जोशो तमने पन आटलू जो परफेक्ट रिजल्ट मर्शे आने एक दम मार्केट माथी आपने उपरती थोड़ो लिम्बुनो रस उमेरी दैसु औने बद्धू बराबर मिक्स करी आने साबुदानानी खीचरी ने साव करी दैसु तमे आने ग्रीन चटनी साथे के दई साथे के एम मज आपने तेने एंजोई करी शक्ये छे तो फ्रेंच तयार छे एक दम परफे खुब जल्दी थी खीचरी ने तैयार करी शकाई छे तो आज रिते आपने नीत नवीन डिलिशेस रेसेपी साथे रिद्धिस क्रेटिव कीचन पर मढतारे चु फ्रेंच आउज जो जेशी क्रश्न आज नो वीडियो तमने पसंद आवे होर तो चोकस्ती चेनल ने सब्सक कर जो वीडियो ने लाइक कर जो और तमरा फ्रेंच सरकल साथे शेर कर जो फरी थी मारी सुब फ्रेंच आउज जो जेशी क्रश्न